तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung के मोबाइल में एक प्री इंस्टॉल फीचर होता है जिसका नाम है full screen gesture. ये samsung के हर मोबाइल में मिल जाएगा full screen gesture, जो कि एंड्रॉइड 10 के हर मोबाइल पे मिल जाता है full screen gesture का ऑप्शन। दोस्तों full screen gesture होता क्या है? अगर आपने देखा होगा, अगर आपका मोबाइल पूरा फुल स्क्रीन है तो आपकी जो कीज़ होती है बैक, होम और रिसेंट वाली, अगर आप फुल गेजर ऑप्शन को फुल full screen gesture को ऑप्शन को इनेबल कर लेंगे तो वाली जो कीज़ है वो हिडन हो जाएगी और उसकी स्पेस में पूरा आपका विंडो, मतलब पूरे जो स्क्रीन है, पूरी स्क्रीन पे आपकी ऐप जो भी आप अगर खोलेंगे तो पूरा आ जाएगा, जो नीचे का स्पेस है वो पूरा हट जाएगा। Full screen gesture से आप क्या कर सकते हैं, बैक, बैक कर सकते हैं, कहीं भी स्क्रीन से ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो बैक हो जाएगा। मतलब full screen gesture एक शॉर्टकट की तरह होता है जिससे आप अपने मोबाइल को अपने हिसाब से गेजर के थ्रू बैक कर सकते हैं, होम, होम विंडो पे जा सकते हैं, रिसेंट कर सकते हैं एंड बहुत कुछ। अगर आपने मेरी वीडियोस देखी होंगी दोस्तों तो मैं होम मैं full screen gesture को यूज़ करता हूँ। आपने देखा होगा मैं हर जगह से कहीं भी बैक कर लेता हूँ तो ईजिली वहाँ पर हो जाता है। तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आप इस फुल स्क्रीन को गेजर को इनेबल कर पाएंगे और एक्चुअल में इसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं तो उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों फुल स्क्रीन होता क्या है, full screen gesture अगर आप देख रहे हैं नीचे की तरफ आपको नीचे, नीचे की तरफ आपको तीन बटन दिख रहे हैं जो कि आपको दिख रहा होगा, ये रिसेंट वाला, ये होम वाला और बैक वाला आपको दिख रहा है। नीचे तीन बटन दिख रहे हैं, रिसेंट, होम और बैक। अगर आप यहाँ इस पर क्लिक करेंगे तो रिसेंट विंडो खुल जाएगी, यहाँ जाएंगे तो होम पे आ जाएंगे और यहाँ जाएंगे तो बैक हो जाएगा। तो इसलिए होता है। तो अगर आप full screen gesture को यूज़ करेंगे तो नीचे की जो तीन ऑप्शन दिख रहे हैं या तीन बटन दिख रहे हैं ये पूरी तरह से गायब हो जाएंगे। तो आपको बता दूं उसके लिए जाना है आपको मोबाइल की अपने सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे, आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे जाना है। यहाँ जाने के बाद आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा नेविगेशन बार का, आपको दिख रहा होगा। आपको उस नेविगेशन बार पे जा रहा है। बाय डिफॉल्ट आप देखेंगे नेविगेशन बटन पे इनेबल है और वो तीनों बटन की आपको फोटो ऊपर दिख रही होगी जो कि नीचे आपको दिख रहे थे। यहाँ पर आपको मिल रहा है full screen gesture का ऑप्शन। आप जैसे इस पे full screen gesture पे क्लिक कर लेंगे आप देखेंगे आपको यहाँ पर बता रहा है कि ऊपर की तरफ आप देख रहे हैं आपको बता रहा है डेमो। अगर आप राइट एंड लेफ्ट साइड से अगर स्वाइप करेंगे तो बैक हो जाएगा और ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आप होम पे पहुंच जाएंगे। और नीचे आपको गेजर हिंट भी बता रहा है जो कि इनेबल है बाय डिफॉल्ट। और नीचे अगर आप show button to hide but keyboard कर रहे हैं तो ये भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको दोनों चीज़ें बता देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आपने इसको इनेबल करा तो आप देखेंगे आपको यहाँ बैक कर रहे हैं तो ये साइड से बैक हो जाएगा। आप देख रहे हैं कितनी साइड से बैक हो रहा है। और अगर आपको होम स्क्रीन पे जाना है तो आप ये ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। आपको नीचे दिख रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ ये कैसे दिख रहा है। आपको एक बटन सा दिख रहा होगा नीचे की तरफ, ये होम आप देख रहे हैं एक डंडी सी दिख रही है जो ये होम के लिए। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो होम पे चले जाएगा। ये इसलिए दिख रहा है क्योंकि अपन ने वहाँ पर क्या है डिस्प्ले हिंट चालू करके रखा है। आप देखेंगे यहाँ पर ये नेविगेशन बार में जाएंगे गैजर हिंट यहाँ चालू कर रखा है। जैसे ही मैं यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ नीचे आपको दिख रही होगी, जैसे ही मैं इसको बंद कर दूंगा जो नीचे की जो आपको दिख रही थी वो हट जाएगी। आप देख रहे हैं ये हट चुका है, अब आपको कोई हिंट नहीं मिल रहा है। सिंपल अगर आप यूँ बैक करेंगे तो बैक हो जाएगा, या चाहे लेफ्ट से करेंगे, कहीं से भी कोई सी भी स्क्रीन से करेंगे, कहीं ऊपर से भी करेंगे तो ईजिली कहीं से भी बैक हो जाएगा। और होम पे जाना है तो आप उसको दबा के ऊपर तक ले जाएंगे। आप देख रहे हैं होम पे जाने के लिए आपको यहाँ से ही सेंटर से ऊपर तक लेके जाना होगा और आप उसको दबा के रखेंगे तो ये रिसेंट पे आ जाएगा। आप देख रहे हैं पूरी रिसेंट की जितनी ऐप है पूरी यहाँ पर खुल जाएंगी। और अगर आपको होम पे जाना है तो सिंपल यूँ करके आप यूँ छोड़, सिंपल अगर आपको होम पे जाना है यूँ करके छोड़ देंगे तो वो होम पे आ जाएगा। तो गैजर ऐसे वर्क करता है। आप कहीं भी स्क्रीन पे हो, आप कहीं भी स्क्रीन पे हो, आप बस सिंपल यूँ करेंगे तो बैक आ जाएगा। आप देख रहे हैं लेफ्ट या राइट, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं लेफ्ट से भी कर रहा हूँ, यहाँ राइट से भी कर देता हूँ, दोनों तरफ से ईजिली बैक बटन काम करता है। आप यहाँ पर गैजर को थोड़ी तरह और मॉडिफाई कर सकते हैं अपने हिसाब से, वो भी मैं बता देता हूँ कैसे मॉडिफाई करना है। उसके लिए वापस जाना है आपको नेविगेशन बार में, यहाँ पर जाएंगे आप मोर ऑप्शन पे। यहाँ मोर ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको एक ऊपर ऑप्शन मिल रहा है स्वाइप फ्रॉम बॉटम का, और वहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा पहले जो तीन बटन आ रहे थे उसी के हिसाब से आपको बैक करने का ऑप्शन मिल जाएगा। मतलब कैसे, अगर आप इसको यहाँ से इनेबल कर लेंगे तो अगर आपको बैक करना है तो आपको बैक करने के लिए अब यह ऊपर से वर्क नहीं करेगा, राइट हैंड लेफ्ट से, और नीचे आपको बता भी रहा है आपको कैसे बैक करना है। Swipe up and hold to open the device assistant app, आप यूँ करेंगे स्वाइप अप, ये असिस्टेंट खुल गया, आपको असिस्टेंट नहीं खुलना, सॉरी। यहाँ अगर आपको बैक करना है तो आपको यहाँ से लेफ्ट साइड से ऊपर की तरफ करेंगे, सॉरी यहाँ अगर आपको बैक करना है तो आपको सिर्फ ये राइट हैंड से ही करना पड़ेगा तो बैक होगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर जैसे ये बटन थे ये तीनों उसी की तरह काम करेगा, मतलब बैक के लिए आपको राइट ही करना होगा। और अगर आप ये लेफ्ट साइड से करेंगे तो रिसेंट भी खुल जाएगा, आप देख रहे हैं। और ये ऊपर से तरफ करेंगे, सॉरी आप बीच वाला करेंगे तो होम पे चले आएंगे। मतलब ये जो तीनों बटन है बिल्कुल जो पहले नेविगेशन बटन आते थे सेम उसकी तरह वर्क करेंगे। आपको रिसेंट खोलना है तो आपको यहाँ से जाना पड़ेगा, लेफ्ट हैंड साइड से होम पे जाना है तो बीच बीच वाले तरफ से, और अगर आपको बैक करना है तो राइट हैंड तरफ से बैक करना पड़ेगा, तो ही ये ऑप्शन वर्क करेगा। ये बिल्कुल ही अलग है जो कि बाय डिफॉल्ट जो चालू होता है, जो मैंने फर्स्ट बताया था। अगर आपको पुराना नेविगेशन की चाहिए जो कि आप नेविगेशन बार के हिसाब से बटन चलाते हैं तो आप ये वाला भी चला सकते हैं, बहुत ही ईजी रहेगा ये वाला। बाकी जो बेस्ट रहता है नेविगेट फुल स्क्रीन पे आप जाएंगे मोर पे, swipe from side any bottom, आप कहीं से भी इसको कर सकते हैं। यहाँ पर आपको नीचे मॉडिफिकेशन का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आप बैक की स्पीड बढ़ाना चाहें तो आप यहाँ से इसको बढ़ा दीजिए, तो आप इजीली कहीं से भी बैक करेंगे तो बहुत ही स्मूथली बहुत फास्टली हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर कितने फास्टली बैक हो रहा है। मैं कोई सी भी स्क्रीन पर रहूँ, मैं कहीं भी जाऊंगा तो कहीं से भी बैक करूंगा, ऊपर से नीचे से इजीली कहीं से भी बैक हो रहा है। आप देख रहे हैं लेफ्ट या राइट कोई इशू नहीं रहता। बट वाला जो मैंने आपको बताया जो दूसरा वाला ऑप्शन है उसमें सिर्फ आप राइट हैंड से, वो भी नीचे की तरफ से करेंगे तो ही बैक होगा। जो फुल स्क्रीन गैजर ये वाला बेस्ट रहता है। उसके बाद यहाँ पर जाएंगे, एक ऑप्शन और मिल रहा है आपको उसके अंदर फुल स्क्रीन ऑप्शन में आपको दिख रहा है show button to hide keyboard.
आपको एक बटन में बटन मिलेगा कीबोर्ड, जैसे ही आप ये खोलेंगे तो आपको एक यहाँ पर बटन मिल रहा है, आप देखेंगे ये नीचे की तरफ आप देख रहे हैं राइट हैंड की तरफ, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो कीबोर्ड को आप हिडन भी कर सकते हैं। ये भी नेविगेशन का ही पार्ट है, तो आप यहाँ से उसको हिडन भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये नेविगेशन ऐसे वर्क करता है, आप देख रहे हैं मैं इतने आसानी से उसको चला रहा हूँ। होम पे आना है तो मैं यहाँ से यूँ करूँगा तो होम पे चला गया, ये उसको थोड़ी देर ऊपर प्रेस करके रखूँगा तो यहाँ रिसेंट विंडो खुल गई। आपको सिंपल ही यहाँ से आप देख रहे हैं होम पे जाना है तो आपको सेंटर से थोड़ा ऊपर की तरफ करेंगे तो ये रिसेंट भी खुल जाएगा यहाँ से, और अगर आप हल्का से यूँ करके छोड़ देंगे तो होम पे चले जाएंगे। आप देख रहे हैं बस यूँ करके छोड़ दीजिए। अब जैसे गैलरी खोल ली मैंने, आपको यूँ करके छोड़ना है तो होम पे चले गए। आप देख रहे हैं बस आपको सिंपल यूँ करके छोड़ देंगे होम पे चले गए। अगर आपको विंडो खोलनी है रिसेंट तो आपको थोड़ी देर उसको प्रेस करके रखना है, ऊपर की स्वाइप स्वाइप करेंगे तो आपको रिसेंट विंडो भी खुल जाएगी और यहाँ से ऊपर की तरफ बैक हो जाएगा। तो thank you दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी करें इस वीडियो पे, जिससे मुझे पता लगे कि मेरी वीडियोस में कुछ कमी है जिसको मैं आगे जाके कुछ सुधारूँ। और अगर आपको लगता है कि मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो दोस्तों। और अगर आप अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।